नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों खास कर रात के समय पतनी को पती का ये एक अंग जरूर पकड़ना चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है पतनी को ये एक काम नियमित तवर पर करना चाहिए। क्यूंकि इससे कई फायदे होते हैं। दोस्तों एक पतनी अपने पती को परमेशवर मानती है और उसकी सेवा करती है। पतनी के लिए पती एक भगबान का रूप होता है। ऐसे में अगर हमारे घर में इस्त्री अर्थात ग्रहडी है तो उसे लक्षमी का रूप माना जाता है। और हमारे द्वारा उसे लक्षमी सौरूप मान कर बैसा ही सम्मान दिया जाता है जो उसको पराप्त है। लेकिन दोस्तों इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं जो पतनी खास कर रात के समय अपने पती का ये एक अंग छू लेती है तो उसे कई लाभ प्राप्त होते हैं ऐसे में अगर आप माता लक्ष्मी का साथ पाना चाहते हैं तो एक पतनी को पती का ये एक अंग जरूर छूना जाहिए जिसे जानकर आप चौक जाएंगे तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इसी के बारे में ज़रा विस्तार से बताएंगे लेकिन उससे पहले करपे आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे और तो जाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों वो अंग कोई और नहीं बलकी पती के चरण हैं जिसे चूने पर घर में संपन्नता आती है। दोस्तों इसके पीछे एक कारण है शास्त्रों के अनुसर जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि लक्षमी जी स्री बिशुरू जी के साथ सागर में शेशनाक की शैया पर बिराजमान रहती हैं और सागर में स्री बिशुरू जी के चरण कमलों को इसपर्श करती हुई दिखाती हैं। इसलिए ये कारण है कि महिलाओं को धनकी देवी का इस्थान प्राप्त है। दोस्तों एक महन्यता के अनुसार जो भी इस्तरी अपने पती के पैरों को दबात तो उस घर में हमेशा मा लक्ष्मी बिराजमान रहती हैं और उस घर में खुद मा लक्ष्मी सदा के लिए बिराजमान हो जाती हैं। दोस्तों जब इस्तरी अपने पती के पैरों को दबाती हैं तो उस समय धनका एक ऐसा योग बनता है कि आप माला माल हो जाते हैं और आप कभी भी धन के लिए परेशान होना नहीं पड़ता ऐसे में माता लक्षमी के साथ ही बिशुरु जी की करपा भी मिलती है इन दोनों का साथ आपको करोड़ पती बना ही देता है और जहां पती का सम्मान नहीं होता उस घर में माता लक्षमी कभी वास नहीं करती दोस्तों आज का वीडियो वस यहीं तक हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी परकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इन फ्यूचर हमारी सभी वीडियोज को आप आसानी से देख सकें मैं मिलता हूँ आप से एक ऐसी ही इंट्रेस्टिंग इन्फॉर्मेटिब वीडियो के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत